नमस्कार दोस्तों, मैं विमलेश गौतम और आप देख रहे हैं ट्रिपल BBB Overseas. दोस्तों, अभी हमने जो कल मेडिकल कल मलेशिया के लिए एक अपडेट किया था, मलेशिया के लिए हमारे पास में एक वैकेंसी आई थी, क्लीनर्स की रिक्वायरमेंट है, जो कि हॉस्पिटल और मॉल के अंदर क्लीनर्स की रिक्वायरमेंट है। इस प्रोफाइल में कुछ अपडेट था, हमें कंपनी की तरफ से, हमारे क्लाइंट की तरफ से रिक्वायरमेंट की अपडेट आई है कि अभी हमारे पास में सिर्फ पंद्रह वैकेंसी बची हैं, फिफ्टीन वैकेंसीज हैं और फिफ्टीन वैकेंसीज के लिए भी हमें गाइडलाइंस है कि उन्नीस मार्च तक हमें सबमिट करना होगा। उन्नीस तारीख को ऑब्वियसली होली है, फिर अट्ठारह तारीख है और उससे पहले ही हमें इसके ऊपर काम करना होगा। मीन्स हमारे पास सेवनटीन तक मेडिकल आ जाना चाहिए। सेवनटीन तक मेडिकल आएगा तो ये मान लीजिए कि उनका प्रोसेस इन होने के चांसेस हैं। अब यहाँ पर मैंने एक फ्लेक्सिबिलिटी दी है कि आप मेडिकल कहीं से भी कर सकते हैं, लेकिन कहीं से भी करने का मतलब है कि अगर मेडिकल आपका कहीं पर भी हुआ है, हमारे पास जब तक मेडिकल नहीं आएगा तब तक हम आपके एप्लीकेशन को नहीं मानेंगे कि आपने अप्लाई किया। इसलिए बेहतर होगा कि अगर आप मुंबई में मेडिकल करते हैं तो बहुत अच्छा रहेगा। मुंबई में मेडिकल करने से क्या होगा, अगर आपने मुंबई में मुंबई में मेडिकल करते हैं आप, तो ये मान लीजिए कि मुंबई में आपका एप्लीकेशन मेरे पास में ही होगा, मेडिकल की जो स्लिप होती है और पासपोर्ट, फोटो, वैक्सीन सर्टिफिकेट हमारे पास होगा, तो हम आपके नंबर्स को वहीं पर फिक्स कर दें कि हाँ ये हमारे पास एप्लीकेशन है। और जिससे क्या होगा कि जो अगर नंबर्स कम भी हुए होंगे तो वहाँ पर अपडेट कर दिया जाएगा कि ये वैकेंसी, ये कैंडिडेट ने अप्लाई किया हुआ है, जैसे कि उसको हम ब्लॉक कर देंगे। अब अगर किसी ने कोलकाता में अप्लाई मेडिकल किया, कोलकाता से मेडिकल करने के बाद उसका रिपोर्ट दो दिन बाद आया, उसके बाद बंदे ने कोरियर किया है, बंदा खुद ट्रैवल करके आया, तब तक सेवनटीन की डेट निकल जाएगी, तो फिर हम उसमें शायद चाह के भी कुछ नहीं कर पाएंगे। इसलिए बेहतर होगा कि अगर मेडिकल के लिए अगर वो मुंबई में आते हैं, हम एक डेट फिक्स करते हैं, फोर्टीन्थ की डेट, फोर्टीन्थ मंडे है, फोर्टीन्थ को मुंबई में मेडिकल रहेगा। फोर्टीन को जो लोग भी मेडिकल करने आएंगे वो लोग वहाँ पर आएंगे, वहाँ पर हमारे ऑफिस से या तो विजय मिलेंगे या फिर मैं मिलूँगा, तो वहाँ पर मेडिकल हो जाएगा। मेडिकल होने के साथ साथ में डॉक्यूमेंट सबमिशन तुरंत हो जाएगा। जब डॉक्यूमेंट सबमिशन होगा तो डेफिनेटली इसका इफेक्ट ये पड़ेगा कि आपका जो एप्लीकेशन है वो सक्सेसफुली सक्सेसफुली एक्सेप्ट हो जाएगा और हम उसको आगे प्रोसेस कर सकते हैं। दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। हमारे पास में जो भी स्टेप्स हैं, जो भी चीज़ें हैं, अभी सपोज़ कीजिए कोई भी कैंडिडेट अप्लाई करेगा और उसका एक्सेप्ट होना बहुत इंपॉर्टेंट, तभी वीज़ा आएगा। तो जो लोग भी 14 को पहुंचेंगे उनका प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा, जो 14 को नहीं पहुंचेंगे उनका प्रोसेस होने के चांसेस कम होंगे, क्योंकि जैसे हमारे पास में रिपोर्ट नहीं होगी तो हम आगे कंफर्मेशन नहीं कर पाएंगे। और फिलहाल जितने लोग हो जाएंगे, भले दो हो, पाँच हो, दस हो, पंद्रह हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्वांटिटी के ऊपर, जितने लोगों का भी मेडिकल 14 तक हो जाएगा हम उन लोगों का एप्लीकेशन ज़रूर करवा देंगे। 14 तक जिनका नहीं हो पाएगा उनको हम अगर हमारे पास में वैकेंसी रहेगी तो हम देखेंगे, नहीं तो उसके बाद आगे जो वैकेंसी होगी उसके हिसाब से उनको अपडेट करेंगे। दोस्तों जैसे ये वैकेंसी आई जिसमें क्लीनर की रिक्वायरमेंट हॉस्पिटल और मॉल में है, वैसे ही हमारे पास में अभी मलेशिया की और भी रिक्वायरमेंट्स आने वाली हैं, जिसमें से फैक्ट्री वर्कर के लिए रिक्वायरमेंट है और उस रिक्वायरमेंट के लिए मेडिकल हम अगले महीने करवाएंगे, क्योंकि जो डेडलाइन कंपनी की तरफ से होगा उसी के हिसाब से करवाएंगे।
बीस लोगों की रिक्वायरमेंट होगी, उसका अपडेट हम वीडियो के माध्यम से ज़रूर करेंगे। तो जो लोग मीन्स मलेशिया में दूसरी प्रोफाइल में फैक्ट्री वर्कर में जाने वाले हों, वो लोग भी रेडी रह सकते हैं। लगभग 10 तारीख से 15 तारीख के बीच में अप्रॉक्सीमेटली इसी शेड्यूल के हिसाब से मेडिकल होगा, तो उसका अपडेट पहले से मिल जाएगा। लेकिन रेडी रहेंगे तो, क्योंकि क्वांटिटी इसमें ट्वेंटी ही रहेगी और एक साथ हम इसको करेंगे तो क्लोजिंग हो जाएगी। इसके ऊपर हम आपको आगे भी अपडेट करेंगे और मलेशिया में और भी वैकेंसीज आएंगी उसका भी अपडेट करेंगे। लेकिन फ़िलहाल अभी हमारे पास में जो वैकेंसी है क्लीनर की रिक्वायरमेंट, उसके ऊपर हमें अभी फोकस करना है। नंबर्स कम है, समय कम है, इसलिए जो लोग भी प्लान करने वाले हैं वो फोर्टीन ऑफ मार्च तक मुंबई पहुंच जाएं, उनका प्रोसेस हो जाएगा। और जो फोर्टीन ऑफ मार्च तक मुंबई नहीं पहुंच पाएंगे उनका प्रोसेस इसमें ना हो कि बाद में कोई दूसरी प्रोफाइल होगी उसमें हो जाएगा, क्योंकि हमारे पास में और भी वैकेंसीज आने वाली हैं जो एक अच्छी सैलरी के साथ में, अच्छी अपॉर्चुनिटी के साथ में होंगी। और प्लांटेशन के लिए भी फोर्टीन को हमारा मेडिकल होने वाला है मुंबई में, तो जो लोग Plantation Worker के लिए अप्लाई करने वाले हैं वो लोग भी 14 मार्च को मुंबई पहुंच सकते हैं। और जो लोग दूसरी प्रोफाइल में भी करने वाले क्लीनर्स में, वो भी अप्लाई कर सकते हैं। जिनका बजट कम होगा वो लोग प्लांटेशन में जा सकते हैं, जिनका बजट ठीक है वो लोग क्लीनर्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। क्राइटेरिया ऑलमोस्ट सेम है, सब कुछ सेम है। प्लांटेशन में एज लिमिट तैंतालीस साल रहेगी और क्लीनर्स के लिए एज लिमिट 45 रहेगी, लेकिन 45 में 44.5 मीन्स 44 ईयर 6 मंथ की अगर एज होगी तो भी उनको एक्सेप्ट किया जा सकता है। बाकी क्राइटेरिया सेम है, E C R, E C N R दोनों पासपोर्ट अप्लाई कर सकते हैं। पासपोर्ट में दो साल की वैलिडिटी मिनिमम होनी चाहिए, 18 महीने से ऊपर की होनी चाहिए, मेडिकली फिट हो, फिजिकल फिट हो, टीबी लाइफ में नहीं होना चाहिए। टीबी होता है जिनको, उनका मेडिकल कभी क्लियर नहीं होता है। मलेशिया का मेडिकल वैसे नॉर्मल मेडिकल है, लेकिन टीबी वाले कैंडिडेट्स इसमें रिजेक्ट हो जाते हैं। और वेट उनका एक प्रकार से बॉडी के हिसाब से वेट होना चाहिए, फुर्तीले होना चाहिए, एनर्जेटिक होना चाहिए और ऑब्वियसली लॉन्ग टाइम काम करने के लिए रेडी होना चाहिए। तो दोनों में ही सेम क्राइटेरिया है। सेम है कि बजट का भी एक फंडा है कि बजट कम होगा तो प्लांटेशन में जा सकते हैं, लेकिन प्लांटेशन में पंजाब, हरियाणा और महाराष्ट्र के कैंडिडेट अप्लाई नहीं कर सकते, लेकिन क्लीनर्स में हर स्टेट के कैंडिडेट्स इसमें अप्लाई कर सकते हैं। सो दोस्तों, जो लोग भी इंटरेस्टेड हैं किसी भी प्रोफाइल में, वो लोग मुंबई आ सकते हैं फोर्टीन ऑफ मार्च को और मेडिकल के लिए रेडी रहें, मेडिकल करके अपने प्रोफाइल को सक्सेसफुली सबमिट कर सकते हैं। दोस्तों, ये वीडियो कैसा लगा, पसंद आया तो लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए, शेयर कीजिए। हमारे वीडियोस को लगातार देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, घंटी वाला ऑप्शन जरूर दबाएं जिससे कि आपको आने वाले सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेंगे। धन्यवाद।